अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं Syed Omar Farooq अपने चैनल Omar Speaks की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों आज के एपिसोड भी हज स्पेशल एपिसोड है और कल की एपिसोड में मैंने तकरीबन तमाम चीज़ें कवर अप कर दी थी hajj policy से रिलेटेड, जो वफाकी काबीना में hajj policy डिस्कस हुई, मंजूरी हुई, उसमें क्या चेंजिंग बताई गई, तो वो बहुत डिटेल के साथ मैंने वीडियो बनाई थी। अगर आप वो देखना चाहते हैं तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं। बट आज की एपिसोड में मैंने आपको ये बताना है कि कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी थी वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर की, और उसमें उन्होंने इन तमाम जो डिटेल्स मैंने कल आपके साथ शेयर की थी वो तमाम डिटेल्स उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में शेयर करनी थी। बट अचानक चार बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी थी, लोग वेट करते रहे, तमाम मीडिया हाउसेस पहुंच गए, हम सब भी देखते रहे कि इतना प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी है, बट वो प्रेस कॉन्फ्रेंस मुलतवी कर दी गई। उसकी क्या वजूहात हैं, क्या डिटेल्स हैं, किस वजह से ये परेशानी एक दफ़ा फिर दोबारा सर उठा रही है और लोग परेशान भी हैं, हुकूमत खुद भी परेशान है, उसकी पूरी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे सिर्फ इतनी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हज और उम्रा से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन से वाकिफ़ रहना चाहते हैं तो नीचे ये दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर अभी क्लिक कर लें, क्योंकि इस पर तो यार कोई पैकेज नहीं लेना पड़ता। जी तो दोस्तों बात कर लेते हैं क्या परेशानी है जनाब, हुकूमत को hajj policy अनाउंस क्यों नहीं कर रही, Expenses क्यों नहीं बता रहे, और ये प्राइवेट सेक्टर में क्या प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, जो स्पॉन्सरशिप हज है उसमें क्या प्रॉब्लम्स चल रहे हैं। रीज़न जनाब ये है कि जो दो पैकेजेस हुकूमत ने कल मंजूर किए हैं, एक शुमाल का और एक जनूब का, दस लाख पैंसठ हज़ार और दस लाख पचहत्तर हज़ार रुपये का, उसमें अभी बहुत सारे क्वेश्चंस अभी भी हुकूमत ने कुछ लूप होल्स हैं, जो कुछ खामियां हैं वो अभी भी उसमें बाकी हैं। ये नहीं बता रहे कि इसमें जनाब कुर्बानी के पैसे भी शामिल होंगे या नहीं होंगे, क्या ये प्राइस फ़ाइनल है या नहीं है। अच्छा, इस तरह की कोई चीज़ नहीं फाइनल करके बता रहे, हम बार बार अपने सोर्सेज से कंफर्म कर रहे हैं, बट उनको खुद भी नहीं पता कि कुर्बानी के पैसे हम इसमें शामिल करेंगे या हम लोगों को खुद कह देंगे कि आप खुद करें, जैसे पिछले साल कहा था। और एक दफ़ा फिर डॉलर ने अपनी उड़ान जो है वो भरना शुरू कर दी है, तो हुकूमत को एकदम वो कहते हैं ना डिस्क ब्रेक लग गई है, बल्कि डिस्क ब्रेक भी क्या, अब तो उससे भी आगे की कोई ब्रेक है ना तो वो लग गई है, क्योंकि दो सौ चौहत्तर रुपये पर डॉलर आ गया था और अब दोबारा कल का जो रेट था और आज का जो रेट है वो दो सौ तिरासी चौरासी रुपये, यानी कि दस रुपये डॉलर की प्राइस मज़ीद बढ़ गई। तो उसकी वजह से भी हुकूमत के हाथों के जो तोते हैं ना वो उड़ गए हैं और वो बहुत ज़्यादा परेशान है कि हम कोई प्राइस अनाउंस कर दें और उसके बाद ये डॉलर फिर तीन सौ तीस तीन सौ पैंतीस तक अगर पहुंच गया तो फिर हम लोग क्या करेंगे, ये तो बहुत बड़ा एक क्योस खड़ा हो जाएगा लोगों के लिए। और इसी उसमें जो प्राइवेट सेक्टर वाले हैं वो भी ये कह रहे हैं कि आप इतनी जल्दी जनाब ये क्यों आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और आप इतनी जल्दी क्यों प्राइस दे रहे हैं, ये तो हमारे लिए हमारा बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। फिर जो 900 से ज़्यादा कंपनियाँ थीं जो hajj policy के तहत प्राइवेट सेक्टर को देते थे, नब्बे हज़ार के करीब तकरीबन प्राइवेट सेक्टर से लोग हज करने जाएंगे, उन तमाम लोगों को, उन कंपनीज़ को सऊदी गवर्नमेंट ने स्ट्रेट फॉरवर्ड इनकार कर दिया कि हम इतनी ज़्यादा कंपनीज़ को हज के लिए अलाउ नहीं कर सकते। तो आपने सिर्फ और सिर्फ बयालीस से छियालीस कंपनियाँ हैं, उनको आप फाइनल शॉर्ट लिस्ट करें और उनको आपने ये पैकेज देने हैं नब्बे हज़ार के करीब लोगों के। अब जो 900 कंपनियां कहाँ काम करती थीं और अब कहाँ बयालीस कंपनियां जो काम करेंगी, वो सब अपनी दौड़ में लग गए हैं कि हम कोई रिश्वत दे दें, हम कोई पैसे लगा दें, हम किसी जगह पे जाके सिफारिश लगवा लें कि हमारी कंपनी को लाइसेंस मिल जाए और फिर हम जो हैं वो टिका के लोगों को ब्लैकमेल भी करेंगे हज के नाम पे और लोगों से पैसे कमाएंगे। प्राइवेट सेक्टर वाले तो वैसे ही उनका तो दीन ईमान ही मैं कहता हूँ कोई नहीं है, और वो तो हज को भी उन्होंने एक कारोबार से भी कोई आगे की चीज़ बनाया हुआ है और वो ये चाहते हैं कि किसी तरह हमारी कंपनी को लाइसेंस मिल जाए। जो लोग तगड़े हैं, जिनके ताल्लुकात ज़्यादा हैं और वो लोग मैदान में आ रहे हैं जो खुद बड़ी बड़ी यानी कि कहीं ना कहीं बैठे हुए हैं बड़ी सीटों पे, वो ये चाह रहे हैं कि हम अपनी जल्द से जल्दी कोई कंपनी क्रिएट करें और हम एक दो लाइसेंस अपने ले लें। तो ये सऊदी गवर्नमेंट को नहीं पता कि भाई पाकिस्तान में क्या हालात होते हैं, आप पाकिस्तान के लिए इस तरह की हरकतें ना करें, मेहरबानी करें। हमारे यहाँ तो उन्होंने सत्यानाश मार देना है प्राइवेट सेक्टर वालों ने ना हज का। और अब जो सिफारिशों का, रिश्वतों का जो बाज़ार गर्म है और जो लोग, जो कंपनियाँ ये नहीं दे सकती वो सब एहतजाज कर रहे हैं, वो कहते हैं हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हम स्ट्राइक कर देंगे। और फिर जो पी आई ए के हालात हैं वो गवर्नमेंट से नहीं संभाल के दे रहे हैं। और अब इनको ये प्रॉब्लम हो रही है कि हम अगर अभी मज़ीद कोई अनाउंस कर दें हज के पॉलिसी में जो प्राइस अनाउंस कर दें, उसके बाद पी आई ए जो है वो बिल्कुल ही उसकी छुट्टी हो जाए, फारिग हो जाए, तो फिर हम किसके साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे? सऊदी एयरलाइन के साथ करेंगे, गल्फ़ के साथ करेंगे, एमिरेट्स के साथ करेंगे, हम एयर ब्लू के साथ करेंगे, हम सियाल के साथ करेंगे, जिना किसके साथ करेंगे? और वो तो अपनी अपनी प्राइस मांगेंगे और वो डॉलर्स में मांगते हैं। और तो इसमें बहुत बड़ी मुश्किलात पेश आ रही हैं हुकूमत को। और उन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मुलतवी की है, ये भी नहीं बताया कि अब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस दोबारा कब होगी। उसी के साथ साथ लोग ये भी लोगों को मशवरा दे रहे हैं कि ये जो दस हज़ार का कोटा आपने रख दिया है उन लोगों के लिए जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी होंगे, जो 2023 में भी सिर्फ चार हज़ार के करीब दरखास्तें आई और वो भी पूरे लोग नहीं गए। उसके बाद जो सीटें बची उनको आपने ख़ुद किसी न किसी अपने सिफारशी को, अपने जानने वाले को फिर वो सीट आपने खुद ही दे दी पाकिस्तानी रुपीज़ में, और उसकी वजह से कुछ सीटें बच भी गई जो सऊदी गवर्नमेंट को वापस देना पड़ी। बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ पाकिस्तान को। तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं और लोग ये कह रहे हैं कि आप इतना कोटा न रखें, इसके कोटे को कम करें क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान से हज करने में इतने इंटरेस्टेड नहीं हैं। तो ये तमाम सिफारिशात भी जा रही हैं। इसके साथ साथ।
पीआईए जो है वो वज़ारत मजहबी अमूर पे बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल रहा है कि आपने पचपन करोड़ रुपए हमारे देने हैं, वो पचपन करोड़ फ़ौरन वापस करें ताकि हम अपने कुछ तेल ख़रीदने के पैसे हमारे पास आ जाए और हम अपना सिस्टम चला सकें। तो ये इतने ज़्यादा पैसों के मामलात और इतनी ज़्यादा डॉलर की प्राइस की वजह से एक क्योस क्रिएट हुआ हुआ है, एक प्रॉब्लम क्रिएट हुई हुई है, जिसकी वजह से hajj policy ये लोग अनाउंस करने की पोजीशन में अभी बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहे। मंजूर ज़रूर कर लिया लेकिन उसको अब दबा के बैठ गए, लग, लगता है फाइल के नीचे कर दिया। अब देखते हैं कि ये कब पॉलिसी अनाउंस होगी। जैसे जैसे नई अपडेट्स आती रहेंगी मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। चैनल पर अगर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हज या उम्रे पर जाएँ तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।